गाइस आईज में जो रेडनेस है वो यूजुअली तब आती है जब जो ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं आईज के सरफेस पर वो या तो डायलेट कर जाएं या तो एक्सपैंड कर जाएं। और ऐसा जनरली तब होता है जब हमारे आंखों के अंदर कोई फॉरेन सब्सटेंस या फिर कोई ऑब्जेक्ट आंखों के अंदर चला जाए, जिसकी वजह से आंखों में इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से जो आईज हैं वो रेड हो जाती हैं। अब यहाँ पे गाइस जो हमारे आईज में रेडनेस है वो यूजुअली टेम्परेरी होती है और समय के साथ थोड़ी देर में वो चली जाएगी। तो यहाँ पे क्योंकि मैं इस वीडियो में red eyes को ठीक करने के सोल्यूशंस बता रहा हूँ, तो इसको बेसिकली हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहला होता है short term solution for red eyes और दूसरा होगा long term solution for red eyes. तो यहाँ पे गाइस अगर हम बात करें short term solution for red eyes के लिए, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि हमारे आंखों में जो रेडनेस है उसके लिए सबसे राइट रेमेडी जो है वो डिपेंड करती है कि हमारी आईज जो है वो रेड क्यों है। बेसिकली हमें कॉज का पता होना चाहिए। तो यहाँ पे guys generally short term solutions के अंदर हम इन तीन मेथड्स को यूज करते हैं जो कि हमारे आईज से डिस्कम्फर्ट और जो रेडनेस है उसको रिमूव करने में मदद करेगा। तो इन तीनों सॉल्यूशंस का नाम है वार्म कंप्रेस, कूल कंप्रेस और आर्टिफिशियल टीयर्स। तो यहाँ पे गाइस वार्म कंप्रेस में सबसे पहले हम एक टॉवेल को सोक करते हैं वार्म वाटर में, फिर उसको अच्छे से निचोड़ लेते हैं। और यहाँ पे आपको इस बात का ध्यान रखना है कि वो जो टेम्परेचर हो वाटर का वो एकदम रीजनेबल लेवल पे हो, because हमारी जो आईज हैं वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं। फिर यहाँ पे उस टॉवेल को अच्छे से निचोड़ने के बाद हम अपने आईज के ऊपर उस टॉवेल को करीब दस मिनट के लिए अपने आईज के ऊपर रखते हैं। तो यहाँ पे गाइस इससे क्या होगा कि जो हीट इंक्रीज होगी आईज के अंदर, उससे ब्लड फ्लो जो है वो इंक्रीज होगा उस पर्टिकुलर एरिया में, साथ ही में वो ऑयल प्रोडक्शन को भी एनहांस करेगा हमारे आईलिड्स के ऊपर, जिसकी वजह से हमारे आईज को हेल्प मिलती है मोर ल्यूब्रिकेशन को क्रिएट करने में। फिर इसके बाद दूसरा सोल्यूशन होता है कूल कंप्रेस का, और ये हमें तभी यूज करना चाहिए अगर जो वार्म कंप्रेस का सोल्यूशन है वो काम ना कर रहा हो। तो यहाँ पे गाइस बेसिकली हम एकदम अपोजिट अप्रोच लेते हैं जिसमें सारे प्रोसीजर सेम होते हैं, बस हमें वार्म वाटर की जगह कोल्ड वाटर को यूज करना है और साथ ही में वो टेम्परेचर वाला प्रिकॉशन भी याद रखिएगा। तो गाइस जनरली ये ऑब्जर्व किया गया है कि ये जो कूल कंप्रेशन का ये जो सोल्यूशन है ये ज्यादा फास्ट होता है और ये हमें टेम्परेरी रिलीफ देता है रेड आई के सिम्टम से, जैसे कि स्वेलिंग हो गई या फिर इचिंग हो गई। इसके बाद गाइस तीसरा शॉर्ट टर्म सोल्यूशन होता है red eyes को ठीक करने का, वो होता है आर्टिफिशियल टीयर्स। ये गाइस बेसिकली उन लोगों को रेकमेंड किया जाता है जिनकी जो है ड्राई आईज होती है। बेसिकली इनकी आंखों में टीयर्स या फिर सिंपली पानी का फॉर्मेशन होता ही नहीं है जब इनकी आंखें रेड हो जाती हैं। यहाँ पे टीयर्स टर्म हम बेसिकली यूज कर सकते हैं। और इसमें गाइस आपको बेसिकली रोने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आर्टिफिशियल टीयर्स के लिए। ये बेसिकली आई ड्रॉप्स होती हैं जिनको आंखों के अंदर डाला जाता है। इसमें बेसिकली कई तरह की आई ड्रॉप्स भी आती हैं, जैसे कि अगर डॉक्टर ने कूल आई ड्रॉप्स को प्रिस्क्राइब किया है तो यहाँ पे सबसे पहले आपको उस सोल्यूशन को रेफ्रिजरेट करना चाहिए फिर अपनी आंखों के ऊपर उसको डालना चाहिए। लेकिन ये कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप की आर्टिफिशियल टीयर्स प्रिस्क्राइब की गई हैं। फिर गाइस अगर हम long term solution for red eyes के बारे में बात करें तो ये बेसिकली इसमें सोल्यूशंस नहीं होते, हमें बस इसमें कई चीज़ों को ध्यान रखना पड़ता है अपनी आंखों को रेडनेस से बचाने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहला होता है स्विच कॉन्टैक्ट्स। तो यहाँ पे अगर आप क्रॉनिक आई रेडनेस से सफर कर रहे हैं और अगर आप साथ ही में कॉन्टैक्ट लेंसेज को भी पहनते हैं तो यहाँ पे गाइस कभी कभी क्या हो जाता है कि जिस मटेरियल से वो लेंस बना है वो इन्फेक्शन को कॉज कर रहा हो हमारे आंखों में, जो कि साथ में आईज में इरिटेशन भी कॉज करेगा। तो यहाँ पे इस प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको अपने आई डॉक्टर के साथ बात करनी चाहिए। प्लस इसी में गाइस जो कॉन्टैक्ट सोल्यूशन को यूज किया जाता है वो भी रेडनेस ला सकता है आईज में, because यहाँ पे जो इंग्रीडियंट्स होते हैं उस कॉन्टैक्ट सोल्यूशन में वो हो सकता हो कि वो उतने कंपेटेबल ना हो जिस मटेरियल से वो लेंस बना हो उसके साथ। तो इसीलिए आपको अपने कॉन्टैक्ट लेंसेज के लिए बेस्ट कॉन्टैक्ट सोल्यूशन को यूज करना चाहिए। फिर गाइस इसके बाद जो हमें दूसरी चीज पे ध्यान देना है वो होता है pay attention to your diet. तो यहाँ पे गाइस इस पे बहुत तरह की रिसर्च और स्टडी की गई है जिसमें ये पाया गया है कि अगर हमारे बॉडी जो है वो एनफ हाइड्रेटेड नहीं है तो वो हमारे आईज में रेडनेस को कॉज कर सकता है। तो यहाँ पे आपको अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, जिसमें आपको रोज एट कप्स ऑफ वाटर तो पीना ही पीना है ताकि आपकी बॉडी हाइड्रेटेड रहे और आपकी बॉडी का जो फ्लूइड बैलेंस है वो एकदम मेंटेन रहे। और साथ ही में गाइस ये भी पाया गया है रिसर्च में कि जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो कि पाए जाते हैं बहुत सारे फूड आइटम्स में, वो इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने में हेल्प करते हैं। इसलिए यहाँ पे आप सप्लीमेंट्स को भी ले सकते हैं जिनके अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं। तीसरा गाइस बहुत ही कॉमन सोल्यूशन है जो कि है be aware of your surroundings, because यहाँ पे जो एनवायरनमेंट है वो भी हमारे आंखों को अफेक्ट करता है और रेडनेस को ला सकता है। Because यहाँ पे अगर हमारी आईज कॉन्स्टेंटली सराउंडेड है by allergens such as smoke और पॉलन तो ये रेड आई के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकता है, जिसमें गाइस ड्राई एयर, विंड और ह्यूमिडिटी भी हमारे आईज को अफेक्ट करती है। तो गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए। Thanks for watching.